पापा, आपको कितनी बार कहाया है न, ये खटारा यहां मत खड़ा किया करो यार बेठा, अपना घर है, तो फिर ये गाड़ी और कहां लगाऊंगा? गाड़ी, गाड़ी कहते हैं आप इसे, कबाड़ है ये कबाड़, आपको सुबह बताया था न, मेरे दोस्त आने वाले, वो आएंगे, पूछेंगे तो क्या कहूंगी, मेरा बाप एक आटो ड्राइवर है, बेठा, तो मैं आटो ड्राइवर ही तो हूँ न, हाँ, एक आटो ही हैं आप, पर ये कोई शान की बात तो है नहीं न, पापा की इधर उतर बताते फिरूंगी, प्लीज ये सब बक्वास बंद करिये, हटाईए आप इसे यार, अरे, अरे, बेटा, पापा, तुम यहां कबसे कड़ी हो, चलो चलो, तुम्हें घर छोड़ देता हूं, आओ, पापा, आपको कितनी बार कहा है, मेरे कॉलेज के आसपास मत गूमा करो, ओ बेटा, वो पीछे सड़क खराब थी, इसलिए मैं इस तरब से चला आया, जो भी हो, अब जाओ आप यहां से, जल्दी जाओ, अरे, अनिश्का, क्या हुआ, अरे, यार, कुछ नहीं, ओटो वाल पापा, मेरी जॉब लग गए, क्या बात है, हाँ, अच्छ लाग का पैकेज लगा है, अरे, वा बेटा, शावाज, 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 आज शाम को हम सम लोग ना मंदिर चलेंगे, मैंने ते ले ना मननत मांगी थी, बेटा, और अब हम जाएंगे कैसे, अप शाम तक शाद ना रहे, क्या मतलए? मैंने सुनु से बात किया है, वो इसे खरीदने के ले तयार है, अब शाम में उसे पेपर्स दे देना, लेकिन बेटा, इतने सालों से इस ओटो ने हमें कितना सहारा दिया है, पापा, इस बारना मैंने डिसाइड कर लिया है, या तो शाम अब शाम में ऑट देना, या तो आप इस खर में मुझे रखतों, या तो आप इस खर में मुझेर रखतों, या तो आप इस कबाद कर दो तो अब क्या वो पूरी जिंदगी आटो चला चला कर हमें दुखी करें हैं क्या तुझे पता भी है तेरा मेरा करियर उस आटो ने बनाया है करियर बनाया मतलब तुझे पता है जब तुछोटी थी न तो पापा पर दस से छे की गौवर्मेंट जॉब कर जाते है और उन्हें न पता था कि ये साथ घंटे की नौकरी करके वो हमारी लाइफ नहीं बना सकते हैं इसलिए उन्होंने आटो चलाना स्टार्ट करते हैं एक् लेकिन तुझे अपने लाइफस्टाइल और स्टैंडड के आगे कुछ दिखाई नहीं है अलसू सुरी बही हां सुरी मुझे नहीं पापा को हुआ है ठीक है चला ठीक है बाइ है हालो भड़ा पापा अज मेरे ओफस का पहला दिन यहाँ आप मेरे साथ ओफस्टाइल करें लिए है ऐकिष्टा मैं आता हूं था मेरा अटो हाँ पापा आज ही इसे वापस खरीद के लाई हूँ मैं हमेशा से आपको और इस आटो को लेकर शर्मिंदा फेल करती रही but I promise I have changed और आप अपनी इसी ओटो में बैठके मेरे ओफिस जाएंगे आप मेरे बॉस से मिलेंगे मेरे कलीग से और मेरे दोस्तों से नी बठाए मुझसे नहीं होगा क्यों नहीं होगा पापा जरूर होगा Arrogance and over smartness usually lead to disaster let's try and avoid it that's it for this story see you next week for the Hafiz and stay positive if you are going through any psychological or relationship problem then you can join our positivity group by the name of Nijo Positive it's a community counselling group wherein you can submit your problems anonymously and people in the group will try to solve it or support you with positivity the link is in the description below thank you bye